इस वीडियो quiz test को वर्तमान के होने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के क्वेश्चन पेपर को देखते हुए तैयार किए गए हैं। नमस्कार, Zero Se Genius Tak की इस स्पेशल वीडियो quiz test में स्वागत है आपका। हम इस वीडियो quiz test में आपसे पूछेंगे बारह इंपॉर्टेंट सवाल और उसके जवाब भी बताएंगे, साथ में डिटेल्स भी दिए जाएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, इनमें से कौन सा देश भारत से अलग स्थित है? आपको जवाब सोचने के लिए मिलेंगे पाँच सेकंड का समय। ज़्यादा समय चाहिए तो आप वीडियो को रोक सकते हैं। तो आंसर सोचने के लिए समय शुरू होते हैं अब। राइट आंसर होगा option number C Sri Lanka. Question heart जो आपको सवाल के बारे में बताएंगे। यदि आपको लगे कि क्वेश्चन हार्ट हमें देखना चाहिए तो आप वीडियो को वहीं रोक सकते हैं या स्क्रीनशॉट लेकर बाद में भी देख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर टू, गायत्री मंत्र के नाम से प्रसिद्ध मंत्र सर्वप्रथम किस ग्रंथ में मिलता है? गायत्री मंत्र किस ग्रंथ से मिलता है, यही प्रश्न है। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी ऋग्वेद, जो भगवान सूर्य को समर्पित है, जिसकी रचना विश्वामित्र जी ने किया था। क्वेश्चन नंबर तीन, भारत में किस शहर को महलों का शहर के नाम से जाना जाता है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी कोलकाता को, क्योंकि अंग्रेजों ने यहाँ महलों का निर्माण बहुत मात्रा में करवाया था, बहुत ज़्यादा करवाया था। इसके अतिरिक्त मैसूर को भी महलों का शहर कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर फोर, जिब्राल्टर जलडमरू मध्य किनको जोड़ता है? जिब्राल्टर जलडमरू मध्य किनको जोड़ता है? अच्छे सवाल हैं। आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी अटलांटिक महासागर को भूमध्य सागर से। ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर फाइव, एक दंत चिकित्सक द्वारा रोगी के दांतों की जांच के लिए प्रयुक्त दर्पण है। एक दंत चिकित्सक चिकित्सक यानी कि दांत के डॉक्टर द्वारा रोगी के दांतों की जांच के लिए प्रयुक्त दर्पण है।
आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, अवतल दर्पण। अवतल दर्पण का इस्तेमाल करते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफा क्या था? हाल ही के एग्जाम में आया है ये प्रश्न, फिर से आप देख लो। फिरोज तुगलक द्वारा स्थापित दार उल सफा क्या था? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, एक खैराती अस्पताल, जहां पे मुफ्त में दवाइयाँ ये सब उपलब्ध करवाया था। यहाँ रोगियों को निःशुल्क चिकित्सा एवं भोजन की उत्तम व्यवस्था था। ये उसी समय से चला आ रहा है। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो आप अपने फ़ोन के इंटरफेस के सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, क्योंकि ये चैनल आपके सिलेबस में वर्क करता है। और आपने अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं करे हैं तो कृपया लाइक बटन पर क्लिक करके लाइक कर दीजिए। धन्यवाद। क्वेश्चन नंबर सात, हाल ही में बॉलीवुड की किस प्रसिद्ध अभिनेत्री को किशोर कुमार सम्मान 2018 से सम्मानित किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, वहीदा रहमान को। क्वेश्चन नंबर एट, केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में गठित राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? सवाल एक बार फिर से सुन लीजिए। केंद्र सरकार द्वारा हाल ही में गठित राम मंदिर ट्रस्ट का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, के पराशरन को बनाया गया है। के पराशरन को बनाया गया है। और उस ट्रस्ट का क्या नाम है? श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र, ध्यान में रखिएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, मगर तथा घड़ियालों का संरक्षण कहाँ किया जा रहा है? मगर तथा घड़ियालों का संरक्षण कहाँ किया जा रहा है? राइट आंसर होगा, मुख्यतः तीन नदियां हैं। Option number D right answer है, चंबल, केन वे सोन नदी पे इनका संरक्षण किया जा रहा है, ध्यान में रखिएगा। आगे है सवाल नंबर टेन, मानसिक रूप से विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान निम्नलिखित में से कहाँ अवस्थित है?
आम भाषा में पागलों के लिए राष्ट्रीय संस्थान कहाँ स्थित है? तो ऐसा आंसर होगा ऑप्शन नंबर ई, हैदराबाद में। मानसिक रूप से विकलांग हेतु राष्ट्रीय संस्थान कहाँ स्थित है? हैदराबाद में स्थित है। क्वेश्चन नंबर इलेवन, अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क के केंद्रीय बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? सवाल बहुत ही अच्छे हैं, ध्यान में रखिएगा, इनका आंसर आपको मालूम भी होगा। आंसर होगा option number C, M Ajit Kumar को अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क के केंद्रीय बोर्ड के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। आगे सवाल है, अंतरिक्ष यात्रा करने वाली भारतीय मूल की प्रथम महिला कौन थी? राइट आंसर है option number B, Kalpana Chawla. Kalpana Chawla ji हैं जो कल्पना चावला जी प्रथम भारतीय अमेरिकी अंतरिक्ष यात्री थी। क्वेश्चन फॉर यू, पिछले सवालों का आंसर आपको बताते चले। गुलाम राजवंश की स्थापना किसने किया था? आप में से बहुत लोगों ने इसका राइट आंसर दिए, बहुत लोगों ने कोशिश किया। इसका राइट आंसर है option number C, Qutubuddin Aibak. आपको कमेंट करने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। क्वेश्चन फॉर यू, नया सवाल ले लीजिए। यदि आपको राइट आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पे लिखिए क्यू फॉर यू और इसके राइट आंसर। भारत में खोजा गया सबसे पहला पुराना शहर था। यदि आपको आंसर नहीं पता है तो कमेंट बॉक्स में जाइए और वहाँ पे नोटा का इस्तेमाल कर सकते हैं। यदि आपका मूड अच्छा है तो यहाँ बटन पे क्लिक करके एक वीडियो को और देख लीजिए, जिससे आपका नॉलेज बढ़ जाएगा। तो मिलता हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।